दुर्ग में एक बार फिर पैसा डबल करने के नाम पर एक संस्था ने अपनी स्कीम लाई है, जिसमें शहर की काफी महिलाएं जुड़कर 90 दिन में पैसा डबल करने की स्कीम पर महिलाओं ने पैसा लगाया है। अब देखना होगा कि कहीं ये स्कीम भी दुर्ग में घटित काला मोती जैसी तो नहीं।
दुर्ग के पोलसाय पारा स्थित यादव छात्रावास में इन दिनों राजस्थान से आई एक संस्था जिसका नाम pay to pay social and पर्यावरण चैरिटेबल ट्रस्ट के नाम से महिलाओं से 90 दिन में पैसा डबल करने की स्कीम पर पैसा लिया जा रहा है। इस संस्था के कार्यकर्ताओं का कहना है कि भारत सरकार की योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की योजना से हम प्रेरित होकर इस योजना को चला रहे हैं, जिसमें कम से कम 550 रुपये जमा करने पर उसे 90 दिनों में एक हज़ार एक सौ रुपये से एक लाख तक रुपए मिल सकते हैं। और साथ ही ये भी कहा कि ये योजना किसी सरकारी योजना के अंतर्गत नहीं आती, ये उनकी एक प्राइवेट संस्था के द्वारा चलाई जा रही है। इस योजना की स्कीम सुनकर काफी महिलाओं ने पैसे जमा करना शुरू कर दिया, मगर ये जांच का विषय होगा कि कहीं ये स्कीम वही काला मोती स्कीम जिसने दुर्ग शहर में काफी महिलाओं को ठगा, कहीं इस तरह की कोई ठगी तो नहीं। इस मामले में दुर्ग पुलिस अब तक अंधेरे में है। दुर्ग पुलिस द्वारा प्रारंभिक जांच में इस एनजीओ के संचालक जो कि राजस्थान के हैं, अभी तक पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। साथ ही इसमें एक महिला भी है जो कि बिलासपुर की बताई गई है। अभी तक पुलिस द्वारा एक ही व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। इस आरोपी का नाम प्रकाश है और वो भी रायपुर निवासी बताया गया है। इस घटना में दुर्ग पुलिस की एक बड़ी लापरवाही भी उजागर हुई है, जिसमें आम नागरिक इस तरह से एक बड़ी ठगी का शिकार होने जा रहे थे और पुलिस प्रबंधन को इस बारे में सुध तक नहीं थी। जिस प्रकार इस तरह की ठगी के मामले पहले भी दुर्ग शहर में घट चुके हैं, देखना होगा कि दुर्ग पुलिस इस तरह के मामले में कैसा संज्ञान लेकर फर्जीवाड़े कर रहे आरोपियों की धरपकड़ कर उन्हें सलाखों के पीछे भेजती है। ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.